हाय दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pharmaceutics चैप्टर नंबर टू के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की, जो दोस्तों d pharma first year वाले स्टूडेंट्स के लिए और Exit exam देने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की वीडियो। तो दोस्तों बिना देरी किए इस वीडियो को देख लेते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, आप देख सकते हैं ईटीपी स्टैंड्स फॉर। तो दोस्तों इसमें ईटीपी की फुल फॉर्म पूछी है, तो ईटीपी की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रोलाइटिक टिन प्लेट, यानी कि option C is the right answer, electrolytic tin plate, ETP. Next question, hard rubber is formed by the process of. दोस्तों इसमें पूछा है हार्ड रबर, जो हार्ड यानी कठिन रबड़ बनती है वो कैसे बनती है, उसकी प्रोसेस क्या होती है बनने की। तो उसकी बनने की प्रोसेस होती है वल्केनाइजेशन। तो वल्केनाइजेशन का मतलब होता है वल्कनीकरण। तो वल्कनीकरण की प्रोसेस से हार्ड रबर का निर्माण होता है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा वल्केनाइजेशन हार्ड रबर को बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मतलब प्रोसेस होती है उसकी। तो next question, question number three आपकी स्क्रीन पर जल्दी से देख सकते हैं आप। तो व्हिच ग्लास, तो वो कौन सा ग्लास है? तो which glass is used for non parenteral product, जो नॉन पेरेंटल प्रोडक्ट के लिए यूज किया जाता है वो कौन सा ग्लास है दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो वो ग्लास होता है general purpose soda lime glass. कौन सा होता है? General purpose soda lime glass, यानी कि option D is the right answer. Next question, which plastic, which plastic, वो कौन सी प्लास्टिक है serves as a barrier against gas and aroma, जो गैस और सुगंधित जो पदार्थ होते हैं उनके विपरीत अवरोध का कार्य करती है, वो कौन सी प्लास्टिक है? तो वो प्लास्टिक है पॉलीएथिलीन टेरेप्थेलेट। कौन सी है? पॉलीएथिलीन टेरेप्थेलेट, यानी कि option C is the right answer. Next question, which plastic is resistant to strong acids, alkalis and most organic materials. तो दोस्तों इसमें पूछा है वो कौन सी प्लास्टिक है जो स्ट्रॉन्ग एसिड को, alkalis and most organic materials को रेजिस्टेंट करती है, तो वो है पॉलीप्रोपाइलीन। कौन सी है? पॉलीप्रोपाइलीन, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट है which glass is used for, वो कौन सा ग्लास है जो यूज किया जाता है स्टोरिंग स्ट्रॉन्ग एसिड, जो स्ट्रॉन्ग एसिड्स होते हैं उन्हें स्टोर करने के लिए, एंड एल्कलाइज को, and all types of solvents, जो पेय पदार्थ होते हैं उन्हें स्टोर करने के लिए बहुत ही अच्छी होती है, अच्छा होता है वो ग्लास।
तो वो है दोस्तों कौन सा है? Borosilicate glass. Option A is the right answer. कौन सा ग्लास होता है? बोरोसिलिकेट ग्लास होता है, जिसमें स्ट्रॉन्ग एसिड को हम आसानी से स्टोर कर सकते हैं, एल्कलाइज को कर सकते हैं और कैसा भी सॉल्वेंट्स हो उसे भी स्टोर कर सकते हैं, जिससे वो खराब नहीं होते। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, polyethylene density ranging from. जो पॉलीएथिलीन होती है उसका घनत्व क्या होता है? डेंसिटी का मतलब घनत्व होता है हिंदी में, और डेंसिटी तो उसकी रेंज होती है 0.91 से लेकर 0.96, यानी कि option B is the right answer. Next question है, आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर question number eight, which rubber is stable at high temperature and is translucent and flexible. वो कौन सी रबड़ है जो हाई टेम्परेचर पर स्टेबल रहती है, यानी स्थिर रहती है, and is translucent and flexible और लचीली रहती है, तो वो है पॉलीआइसोप्रीन, यानी कि option D is the right answer. Next question, question number nine आपकी स्क्रीन पर is the last question of this chapter. The type of glass used as containers for buffered aqueous solution with pH below 7.0, तो वो होता है दोस्तों ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास, यानी कि option B is the right answer. तो दोस्तों इसमें हमने देखी pharmaceutics के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you दोस्तों।